नमस्कार सस्काल मैं हां कमरसंदू आई दे शो दी ओवर व्यूच तोड़ा सब दा स्वागत सबतों पहलों मैं गाल करूंगा अरुनाचल प्रदेश च तुवांग सेक्टर दे येंग से खेतर च पार्ती फाजाते चीनी सेनी का दिर्मान हुई यां हुई चडप दी ए मसला 9 दिसेंबर दा पर इस बार जानकारी जड़ी है और सिर्फ दो दन पहला ही रख्या मंतिरी राजनाथ सिंग ने संसद नों दिती इस मसले नों लेके हाले वी स्थिती बहुती साफ नहीं है तर वकरियां वकरियां रिपोर्ट्स जड़ी हमा ओथ हो आरियां इस चडप दी उज पिछले करीब दो दिना तो संसद च देखन ते सुननों मिली आते विरोधी तेरा मलों दो मां सदनाच राजस सबा ते लोक सबाच वाक आउट भी कीता गया जित्थे दो में फोजांच क्लैश होया ओ अरना चल दा केड़ा इलाका वा केड़ा हिस्सा वा हुंता का रह होया पर कुछ जानकार सुत्रा मताबक इस चड़प च ती तों पैंती अपने जवान जड़ेया ओ जखमी होये कुछ ज्यादा गंबीर वी हान 1902 पारत चीन दर्मियान लड़ाईच अरना चल दे केड़े लाकियांच जंग लड़ी गई सी की वजा की येंग से खेतर जेते हुनी चड़प होया 1902 पारत विड़े ये थे अमन शांती रही पर हुन उत्थे ही चड़प होई है और शुरू कर दे हैं आई दा विशलेशन जित्थे 9 दिसंबर नो दुमा फोजांच क्लाश होया ओ अरना चल प्रदेश दा केड़ा इलाका बार अरना चल प्रदेश जड़ा तन पताई है कि इंडिया दा सब तो पूरी भी स्टेट पूरी भी स्टेट है बिलकुल एइस्टर स्टेट है और एक पासे म्यान मार जिनू बर्मा कहीं दे सी और दूज़े पासे फिर चाइना दा बौडर अलम।स्ट ग्यारा सो किलोमेटर अरना चल देना चाइना दा बौडर लगदा और एक पासे बौटान मी अरना चल प्रदेश दा बौटान दे नालु दा बौडर रहाँ जड़ी चड़प होई यह येंग से देवेच होई जो तौांग जिले दा हिस्टा बाद अरना चल देवेचे एक्शली पची जिले आ और तौांग उना पच्ची आँ देवेचे यह क्या, बहुत खुबसूरत जगा वा सलानी ये थे, बहुत वड़ी तदाद दे वेच जानदे है, तुवांग देच हालां कि ओथे, पॉपलेशन बहुत ही नहीं, सारे जिले दी पॉपलेशन तस्या जानदा पी सिर्फ 5,000 है, लेकर ओथे बहुत वड़ी मॉनस्ट्री है जिदों दलाई लमा, 1959 देवेच, 1960 दे करीब, चाइना तों पारत आये सी, और पहलों तुवांग देवेच आये सी, तुवांग मॉनस्ट्रीच कुछ दिन रहे वी, उस तों बाद फिर ओगे आये और होने आसवेड़े तानों पता ही है कि तरमशाला मेकलोड गाइज देए, उते एक वाटरफॉल भी है, बहुत मशूर वाटरफॉल है, और तारे अपने पंजाबियां वास्ते एक होर इंटरस्ट दी गाले है कि अल्मॉस्ट तेरा हजार फोट उन्चाई दे उपर एक उते गुर्दरावी बने होया वा, बहुत इत्यासिक गुर्दवरा द अरुना चलनू वैसे ते दो डिविजन्स दे विच डिवाइड किता गया वा, इस ते वेस्ट लेकन जवे मैं दस्या की हो दिया है, पच्छीज है लेया, लेकिन हो जिए पंच रिवर वैलीज या, ज्यादा लोग ही अरुना चलनू उन्हे रिवर वैलीज दे मताबक ही जान देया, और आर्मी पॉइंट आफ यू नाल वी एजनिया वैलीज या, बहुत इंपॉर्टन या, इस पंच वैलीज ने, कमिंग, जड़ी कमिंग या, वो सब तो वेस्टन साइड देया, उदे नाल है फिर जिन्हों अपन सेंट्रल एरिया कैसे देया है, सुबानसिरी और स्यांग एरिया, फिर रोस्तों बाद बिल्कुल इस दे पासे है लोहित वैली और लोहित थले है तिरप वैली, सो ये पंच वैलीज नाले जाने जाना जाना वा, ते जड़ा कमांग, जड़ा कमेंग, जड़ा बिल्कुल वेस्टन साइड दे जड़ी वैली या, उन्हो आर्मी पार्लांस देवेच कमेंग फ्रंटियर डिवीजन मी कें देया, उन्हों फिर बाच तेंचार इसेंच बंडेया हुया वा, तुवांग, सेला, बॉम डिला ते तेज़ पुर, तुसी सेला, बॉम डिला बारे सुनेया हुना, क्योंकि ये थे 1902 देवेच काफी जंग भ और ये अलमस्ट तवांग शेर है जड़ा, उते तों करीब पैंटी किलोमीटर दूर दस देया और ये थिंगबू तसील दा हिससा वा, एक्शली उते एक पेंड देया, उन्हों आर्मी वाले मेंगो चूना वे गें देया, उते आर्मी दी काफी प्रेजन सेया, आर्मी ने पी सियों भी बनाया खूंकि उतेना कुम्मिनिकेशन बहुत मारिए ये अचू पीशियों भी बनाया हुए वा, और अधे नेरे आर्मी दी कोस्ट विया और जित वे एस क्लाश हुए वो पोस्ट दस दिया, पोस्ट दनाम हा ठाँग ला पहलो फोस्ट नहीं सी हुंदी, ए आर्मी ने पोस्टा मी प्रेट कीती है, इस एरिये देवेच एक लैश होया, एक जानकारी नहीं लेकर जो खबराँ आरिया मां उना मताबके जो चगड़ा होया वाई, एक थांगला पोस्ट होया, एस एरिये देवेच उनी सो बाठ देवेच लड़ाई नहीं सी होई, हालांकि तो आंग दे होर बहुत सारे एरियाज देवेच जेदे बारे मैं गल करूंगा, वो थे उनी सो बाठ देवेच जो चीन नहीं लड़ाई होई है, बहुत काफी सरगर्मी सी, बहुत जबरदस्त कई था माते लड़ाई भी होई, अफसोस ना कहना पेंदा पे अपनी योदों, चाहिना तो बड़ी बुरी हार होई स लेकिन अपने जवान जड़े सी बड़ी दिलेरी नाल उस लड़ेवी लड़े सी, उन्हापा नेक्स्ट इशूते होने हैं, दोवा मुलकानिया फोजी टुकडियां चे ताजी चड़प क्यों अते किवें हुई, जो मैं तनों दस्यावा कि उनीस सो बाठ देवेच एस एर देखी गई, और दोहजार सोड़ां देवेच काफी टेंशन इस येंग से एरिया देवेच होई सीगी, लेकिन उदों कोई चड़प नहीं होई, जिदों दोक साल पहलों, अपरियाल मैं दोजार वी देवेच टेवेच टेंशन होई, क्लैश भी होया, और उदेच दोमें पासे हैं दी हैं, जर्नाव ही गई हैं, अपने देवी जवान दे करीब हो सवड़े मारे गए, और चाइना देवी कितास देवेच चार पांच जवान जड़े हैं, ओ मारे गए, लेकिन येंग से देवेच ओस वड़े कोई टेंशन नहीं सी, इस तन लदाख देवेच भी कुछी क्लैशेज हुए सी, लेकिन पिछले साल, अक्टूबर देवेच, जरों दो में फाजाँ चाइनीज ट्रॉप्स ते, अपने ट्रॉप्स पेट्रोलिंग कर रे सी, ओधों इस येंग से एरिया देवेच टेंशन हुए सी, लेकिन क्लैश होंदा होंदा हो सदे बाच 9 डिसेंबर नू, ये दे मारी मोटियां इंडिकेशन्स जड़िया मां जो थोंदे सूतर दास देया, ओर नुवेंबर दे खीर देवेच, इंडिकेशन्स अन लग पियां सी, पि एथे क्लैश हो सगदा वा, ओधों जड़ी एथे थे थैंगला दी पोस्ट है, थैंगला दे जड़े सी, उना वेखिया कि थोड़ा जड़ा दूर हटके, वो काफी ट्रॉप्स होते, कठे हुए होया, उना ने अपने ऑविसली ब्रिगेड हैड़कॉर्टर्स नू, इनफॉर्म कीता, और ब्रिगेड हैड़कॉर्टर्स ने थांगला पोस्ट और निड़े तरी दें, जड़े खबे साजे पोस्टा मां, वो थे क्वेक रेक्शन टीम्स बनाते हैं, जिन्हों अंग्रेजी चे मिलिटरी पारलेंज चे क्यू आटी कहीं देया, क्वेक रेक्शन टीम्स ने बनाते हैं, पि जड़ी पोस्ट दे होते हैं, चाइनीज आके उनू केरंदी कोशिश क करनगी आपनी इंडिन पोस्ट नो, बाकी पोस्ट आँ दे हैं, क्यू आटी जड़ी हैं, वो थे, रिइनफोर्स करनगी उस पोस्ट नो, क्योंकि जड़ा भी हमला करता हो, ज्यादा फोज ना करूगा, सो एक पोस्ट दे होते हैं, सरी चाड़ी तो पजाब दे हैं, सो एक करनगी कोशिश कर रहे हैं, थांगला पोस्ट नो, ते जिनिया क्यू आटी सी, उनना रिडियो मैसेज़ गए, और वो क्यू आटी जड़ी हमाँ, वो थांगला पोस्ट नी मदद वास्ते हो थे, पोच गियां, जिदों, दस्दे आप पता नहीं, कंपनी स्ट्रेंग सी, प बड़ा साहका काम होना, पर उसे सारे कुक रियक्शन्स टीम्स कठियां हो गयां, और इ्क रियक्शन्स टीम्स एजड़ी हैं, डिफिर्ट डिफिर्ट आर्मी बिटैलीघ मेंज्ट तहों, दस्दे आ की, तिन रिच्वेंज्ट दीहें, टुकनी सी, एक ते सी, जम्मू और किश्मीर राइफल्स रज्जमेंट दी एक बिटैलियन ओधी टीम दूजी सी जाट रज्जमेंट दी एक बिटैलियन दी टीम और तीसरी सिख लाइट इंफिंट्री दी एक टीम सो जदों क्लैश होया एक तिनने ही टीमा जड़ियां होते सान इनने थांगला पोस्ट दी मदद कीती और तुसी एक वीडियो शैद देखी हुनी हो लगदा थे हुई या पी वीडियो ताजी वीडियो वा जेदेच कोई पंजाबी देवेच गलां कर रहे है पंजाबी च इं वीडियो आगे इने बंदे ओनाना एंदाजाद नी सी लाया पी इ ए रामस्ट जिनने स्ट्रेंग्स देवेच ओए और तो नहीं स्ट्रेंड या तो बद स्ट्रांग्स देवेचे कटे होई थे सो उत्धें इस्ट्रकशन सेया श्रूदा हmpfen नहीं चाहँगे है यह थे लेक फिर भी सुटे गए एक दूजे दूते और काफी मार्क उटाई हुई। काफी बंदे केंदें जखमी मी हुए हाला कि अपने रख्या मंतरी राजनासिंग ने पार्लिमेंट किया वापी कोई अपना जवान जड़ावा और सीरिसली इंजेड नहीं हुए। जखमी नहीं हुए है। लेकिन कुछ जड़े सूतर ने उननने मीडिया वड़ावन दस्या और एक मीडिया दे राइटर ने अजे शुकला करनल अजे शुकला पहलों करनल रहे है। उनना मताबक अपने करीब 35 जवान जवान जखमी हुए है। ज़ना नों गुहाटी हस्टाल मिलिटरी हॉस्पिटल एवैकुएट भी किता गया वा। पर सुतरे भी दस्टे है कि चाइनीज आर्मी दे काफी ज्यादा फट्रड हुए है। क्योंकि इना ने बहुत सख्त मुकाबला अपने जवाना ने उथे कीता वा। देखनें आगले दिनांदे वेचे की फाइनली निकल के होंदी अगल लेकिन जो पी एले दी कोशिश सी इस पोस्ट नो ओवर रान करन दी केरन दी उथे अपना सिका जमान दी ओना दी कोशिच जड़िया नाकाम्याब हुए हुए हुस तो बाद दो मिलिटरी कमांडर्स द अगया वो थे उन अल्मोस्ट एक ब्रगेड स्ट्रेंग्थ अपनी जड़ी है वो टुप्स हो थे मवजूद ने असरे उना आपा नेक्स्ट इशू दिपर आने हैं 1902 पारत चीन दर्मियां लड़ाई विड़े अरुना चल दे केड़े लाकियां ची जंग लड़ी गई सी 1902 दी जड़ी लड़ाई वो बेसिकली दो सेक्टर्स दे वेची एक पासे लड़ाख सेक्टर्स तुझे पासे नेफा दे वेच नौर्थ इस्ट फ्रेंट्री एजंसी जिन्नों आजकल अरुना चल परदेश के ने हैं अरुना चल परदेश जड़ी है 1987 देचे फुल फ्रे स्टेट बनगी सी पर इनू पहलों जड़े पराने लोक ने पराने किताबान दे वेचे दा जिकर नेफा वा और अरुना चल परदेश दे वेच वी मैं नेफा उत्हों दी लड़ाख दी काल ने करूंगा लेकिन अरु जंग होई सी उस हन कमिंग फ्रेंटियर डिविजन जिन्नों अपत्वांग एरिया कहीने है या लोहित फ्रेंटियर डिविजन दूसरा वा जिन्नों वेलांग भी कहीने है और तीसरा एरिया है सुबानसिरी और स्यांग फ्रेंटियर डिविजन कमिंग और तुमांग दे वेच ये तोला पोस्तों काम शुरू होया सी और उस्तों बाद फिर बहुत बड़ा वड़ी लड़ाई होई नामका चू जिते सेवन इंफिंट्री बिर्गेड ने बहुत दिलेरी ना लड़ाई कीती लेकिन उना उनों सुरिंडर करना पया और उसारी बिर्गेडी क्रीप करी तबाह होगी यह सुरिंडर करना पया और उन्दा बिर्गेड कुमांडर जिड़ासी बिर्गेडी डाल भी ओवी प्यो डव्यू प्रिजनर आफ वार ले गए गए उस्तों बाद तुवांग दे उते हमला होया तुवांग भी कैपचर हो गया फिर उस्तों बाद सेला थे बॉंडीला थे हमला होया और इनल एरियाज नो भी कैपचर कर लेता गया तुमांग तो बाद फिर चाईना ने अटैक ही था? लोहिड फ्रन्ट्री डिविजन थे वै लोंग देख धे अटैक होया, लेकिन सढ़ी आर्मी ने पहलों ते मुकाबला की था? लेकिन बाद फे बैच आर्मी नी विड्राओ कर ले और सई विड्राओ कर ले तो जो सेवन्ध इंफिंट्री डिविजन दा हाल होया सी गया तौांग दे वेच तौांग दे वेच ओई हाल वे लॉइ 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 अथन दी बिर्गेड दा होना सी इस तो इलावा फिर सुभान सिरी और सियांग दे वेच वी क्लैशेज होये लेकिन उथे वी असी विड्रॉ कर लिया कुछ नुकसान जानी नुकसान जरूर होया लेकिन मन्याजन दावा कि उथे असी गलत विड्रॉ कीता अपनी उथे काफी फोर्स सी असी कड़ा मुकाबला कर सक दे सी और हो सकतावाँ थे वोशे घेयर चापं 1912 दे वेच चाइनिज नु मात भी दे सक दे लेकिन क्योंजिय एसी लदाख दे वेच परी तरह हार गे सी क्योंकि एसी तवांग दे वेच परी तरह हार गे सी वे लॉंग स्रेंडर कर चुके सी तो साड़े एत्हुंदे कमांडर्स नेवी स्रेंडर करना बेतर समझा लेकिन क्या जानदा वा कि एक गलती सी सानु उते कड़ा मुकाबला करना चीदा सी गा पर अफसोस दी गाले है पि ये सारे जंग देवेच 1902 दी लड़ाई देवेच असी इंडियन एर फोर्स नो इस्तेमाल नहीं कीता ये इंडियन एर फोर्स इस्तेमाल कीती हुंदी ते शायद एज जंग दाजड़ा आउटकम हैं नतीज़ा वकरा हो सगदा सी लेकिन अरना चलते जड़े तेनलाकियां ची लड़ाई होई तवांग ची लड़ाई होई लेकिन येंग से जिते हून क्लैश होया वा ओ एरिया पीस्फुल रहा वो थे अमन शान्ती रही हालां कि ए एरिया तवांग तो बौती दूर नहीं तवांग कैप्चर हो गया सी लेकिन तवांग तो एक रीप पैंटी किलोमीटर दूर है लेकिन ये थे अमन शान्ती उस्फुले रही उन्हापन लास्ट इशू ते होने हैं 1902 जंग बिड़े येंग से खेतर चे क्यों रही सी शान्ती तो हून उससे खेतर चे चड़प क्यों ये बड़े दिल्चस्प इशू हुआ कि उस्फुले ये थे अमन शान्ती क्यों रही ते होनो थे एनी टेंशन क्यों हुआ मैं काफी फाजी अफसराना गालबात कीती है जड़े हो थे पोस्टेड रहे हैं जनना ने एस इलाके बारे लिख्यावा लड़ाई बारे लिख्यावा 1902 दे जन्ग दे वेच भी उस इलाके ज रहे हो थे बाद दे वेच यो जान दे रहे है उनना दा मनना वा कि एस इलाके दे वेच 1902 दे वेच लड़ाई नहीं होई क्योंकि एथे अंदर आना काफी मुश्कल सी वोदों कोई इंग्रेस दे रूट नहीं सी गे कोई एक्सस नहीं से उते पहुंचन दी उस लड़ाई सो इस करके दो में पासियों उते जाना काफी ओखा सी चाइनीज वास्ते भी काफी ओखा सी होना और सानू भी इस एरिये नो डिफेंड करना काफी ओखा सी लेकिन हुन हलात गया बदल और इसे करके उस एरिये चो रही है टेंशन और इस एरिये नो लगातार चाइना अपना हिस्सा मनदा रहावा ओँ हमेशा कहिंदे रहावी येंग्स साड़ावा जो इसे ते यू सारे अरणाचल परदेशन को कहिंदे यापी तिबदा हिससा हा एक। तिबबबद साउथ-थिबद वह मनदे अरणाचल premiere परदेशन के। लेकिन येंग्स से नो ऐनो खास , दिलिचस्पी राख देया। इसकर के वह दिलिचस्पी राख देया। कि दिलाई लामा सब तो पहलो एस एरिये दे विच गैंक से चाहे सी और यह तो बाद फिर अगे इंडिया चाहे हो जो इस करके ओ इस एरिये नो देते हैं मेशें अपना हक जमाँ दे रहा है और पिछले करीब पंदरांक सालां तो हौली हौली उनने उथे अपने पेंड वरस दे वेचे कगी दरजना पंड उनने वसा ले है और जिटे जिटे पंड विसाय है उत्ते पी अफ्ले पोस्ट भी है। उनने ओर आर्मी दी पोस्ट है उत्त तक उनने तका हमीं पछाती है। तो बहुत वदिया इंफ्रस्रक्ट्रक्टर हो थे और प्रॉपर आर्मी और पेंडवड़यां दीन आपस दे वेच ताल मेले या। तो हून इंग्रेस दे रूट बहुत उना बना ले या। और सिर्फ उना नहीं बना ले। कुछ साल पहलो सानु ही जा गाई। सानु लगा। जरों 2015-16 दे वेच जरों क्लैशिज हुंदे हुंदे बचे। उत तो बाद असी में अपना इंफ्रस्रक्टर जड़ा बापे दोड़ना शुरू करता। मैं जरुमें दस्या की अगे असी पिट्रोलिंग कर दें देशियों थे। लेकन हुन असी पोस्टां क्रियेट करनियां शुरू करतीयां। जिवें की जड़ा येंक से देवेच और उजड़ा हुथे अंतर में दस्या जड़ा पेंड़ेयां। उन पीशियों भी वे वे लाइगा आए रहु है। उन अपनी पोस्ट भी करेट कीतीयां। और सिर्फ भी पोस्टां ही उसी क्रेट नी कीतीयां। ऑर साड़ी यू थे कोशिश बेंगा लूना साड़कां देशिटम भी अगे अनों बेतर करिये। लोकल सड़का में बढ़िया हमां और एक बहुत अमबिशिस प्रोजेक्ट है एक अरुना चल फ्रंटियर को हाईवे ए जड़ी मैकमोहन लाइन ने जड़ी इंडिया ते चाइना दा बॉर्डर डिफाइन कर दिया है मैकमोहन लाइन उन्यस्तो चौदा दे वेच अंग्रेज से तक यह हाईवे जड़ी है बढ़ूगी बढ़ा मैंगा प्रोजेक्ट है अल्मूस्ट चाली हजार क्रोड़ दा प्रोजेक्ट है हो सबसे है इन्हों बंदे बंदे अगले दस साल लग जाना लेकिन जिदो चाइना ए ऐसी बनान दा प्रपोजल रखे आ ते चाइना नो यह होई एरिया जिते क्लैशिस होए है और नाल फिर अपन सुभानशिरी अपर सियांग डेबांग वैली करदे करदे बिल्कुल म्यानमार बॉर्डर दे कोड जाके विजयनागर जगावा जितो तक यह सड़क बढ़ूँगी बहुत अंबिशिस प्रोजेक्ट है और यह और ऊपी इते काफी सहलानी काफी जानते है इनर लाइन परमिट लेना पहिन भी परेंदा है उस आलागे जानवास थे खास करेंगे टवांग दे लाके जानवास थे लेकिन जिए सड़क बनावांगे तो औविसली नाल नाल पोस्ट आमी कोंकि सड़क रूनों डिफेंड करना होगा सो दो में पास सड़कां बन रही है वा इंफरस्ट्रक्चर चवादा हो रही है वा फॉर फॉज हो थे पहुंच रही है साड़ी हो थे अलमुस्ट दो डिविजिन्स प्लस हुन उसी एरिये दे चसी इंडेक्ट कीती है हुई है इससे करके तुसी वेखिया वा कि द फिर उन चौना मां पाघीर हाल जड़ा वा ओ गळबाती होगा असी मढदे में में कहत्री एंप मोहन लाइन नो असी मढदे मांदे ना यान अ लाइन ऑफिजर एक्ष्ट्र कंट्रोल नो य लेकिन चैना के रही वा इंपी साडी क्लेम लाइन ओ उना ना ने एक अपनी ला बान वेली दे कल्याश तो बाद अल्मस्ट पंदरा यां सोड़ा मीटिंग्स होवी चुकिया मां लेकिन नाल नाल अपनी तियारी भी रखनी पहोगी तांकि यह कोई हमला करदा वा जैसाड़ी पोस्ट कबजा करन दे कोशिश करदा वा जैसी हो दा प्रॉपर मुकाबला कर स हुँ दरू पर फिर वी मैं कहीना मां की गल्बात ही अखीर एस मसले दा हाल है सो आज वास्ते नाई हुन दियो मेनों इजाज़त नमस्कार सस्थिकार है लो है लो है लो है लो है लो है लो बार वस्दे पंजाबियानों अपने अना जोडन ले वतनों पार वस्दियानों अपनी मिट्टी दी चलक देन ले खबर ही ने ओस दी तै तक जाके सच्चाई तोहाडे तक पहुंचों ले तोहाडी आवाज तोहाडे मुद्यानों सरक अपना होस्ट उग्गे पत्रकार कमवर संदू एक बार फेर तो पेश कार रहे हां सत्स्रीकाल मैं हां कमवर संदू क्योंकि ये कॉलेन शो हुआ तुसी भी ये देश हिसा ले सक देजे समाज गी हर खबर ते नजर ही नहीं जोंगे आई नार पडचोल दा ओवर्वियो कमर संदू देनाल